कि तो आज हम बात कर रहे है हैर-फॉल और उससे ररेलेटेट मेडिसीन के बारे में जब आपको गं़जापन देखने को मिलता या आपके बाल बहुती बेजान से रूखे रहते और बार-बार गिरने लगते जाड़ रहे हैं तो उस प्रूस को रेजन रहे हैं कि आपके बाल जढ़ है जैसे कि आपके बाल में बायोटीन की कमी हो सकती है कॉपर या सेलेनियम की कमी हो सकती है जो हैर के लिए बहुत इंपोर्टन रहता है जिंक या लूटीन या ओमेगा 3 fatty acid या बिटामिन E और C की कमी हो जिसके वाज से आपका हैर फॉल हो रहा है तो आज इसे ही ब्रांड के बारे हम बात करें जिसके अंदर यह शारे molecule है जो आपको help करेंगे हैर ग्रोथ को बढ़ाने में और हैर फॉल को रोकने में तो आज हम बात करें है एचछ ओमेगा कैपसुल के बारे में तो इसे हेगड़े फार्मास्योटिकल द्वारा बनाया जाता है इसका 10 कैपसुल का पैक है जिसकी कॉस्ट है 230 रुपया प्रोडक्त थोड़ा महेंगा है लेकिन आपको help करेंगा बहुत अच्छे से केरकव जिसकी सेलैनियम और जिया जैयनतीन neighbor help करेंगे बहुत अच्छे से विचाये अच्छे से ल्यूटीन और जिया जैयनतीन यह आपको help करेंगे आपके हेयर को मजबूत होने में और अच्छे से हेल्ब करेंगे जैसे कि हैर को डाइमेटर उसको बढ़ाने में इसके अंदर ऐड किया गया जिसे किनी जो आपको हेल्प करते हैं कोलेजन की ॹोंजन में जो हेल्प करता है है के फॉरमेशन में जो उनकरrick उसमें मदद करता है ताकि आपका hair fall अच्छे से रुख जाए और आपके hair को growth मिले तो इसके अंदर जो omega 3 fatty acid है यह main molecule अच्छे से work करता है आपके blood flow को बढ़ा देता है और यह blood flow को बढ़ा देता है तो जिसके वसे क्या होता है कि आपके पूरे बाल के जड़ो में अच्छे से proper nutrient पहुंसता है जैसे bio tea, copper, zinc, selenium है और vitamin e, c जो आपके hair के root में अच्छे से मिलता है जो hair को बहुत अच्छे से growth करने में मदद करता है और hair fall को रोपता है तो अगर इससे use करना है तो आप once tablet daily ले सकते हैं इसका result आपको minimum two month में देखने को मिलेगा जो काफी अच्छे आपको result देखने को आपको hair fall रुख जाता है तो अगर इससे use करना है तो एक बार डॉक्टर से जरूर इसके बारे में discuss करें अगर आप खुछ से use करते हैं हो सकता है आप जादे कम डोजिस ले तो आपको तकलीप आजाएं जैसे कि blood pressure आपका बढ़ सकते क्योंकि इसका फ्लो जो आपके circulation को बढ़ाता है यह सरी समस्या देखने को मिल सकती है अगर आप डबल डोजिंग करेंगे तो अगर आप वीडियो और चैनल पर पहली वर विजिट किये तो चैनल को सब्सक्राइब करने हैं बहुत सारे मेडिसीन से जोली जानकारी के लिए वीडियो आपको पसंद